election की डेट जारी हो चुकी है और ये 19 अपरेल, 26 अपरेल, 7 मई, 13 मई, 20 मई, 25 मई और 1 जून की है अब हमारी जो नीट की एक्जाम है वो 5 मई 2021 की है तो क्या 7 मई 2020 को जो election की डेट है वो NEET exam date 5 मई 24 को effect कर सकती है तो मैं आपको यहां बता दूं कि इससे NEET exam पर कोई effect नहीं होगा NEET exam 5 मई 24 को ही होगी क्योंकि 2019 में जब लोकसभा election थे उस समय पर भी NEET exam 5 मई 2019 को थी और 6 मई 2019 को यानि दूसरे ही दिन राजस्तान, MP, UP, माराश्टरा, बिहार, जारखंड, वेश्ट, बंगॉल यानि टोटल 12 states में election थे तो उसमें भी कोई effect नहीं पड़ा था यानि कि जो election date 6 मई थी उसके बावजूद भी 5 मई को NEET की exam conduct हुई थी इसलिए इस election date से और इस election से NEET की exam पर कोई effect नहीं पड़ेगा यानि कि जो NEET की exam होगी वो 5 मई 2024 को ही होगी आप उसी तरीके से अपने तयारी जारी रखें और इस बार आपको medical college में admission लेना ही है ये M बना के चलें आप ये आपके अंदर एक जज़वा होना चाहिए कि मेरे को इस बार medical college में admission लेना ही है तयारी उसी तरीके से करें अभी जो समय है वो आपको अच्छी तरह तयारी करने का ये ही समय है आपके लिए ये बहुत ही लाबधाईक समय है तो ये एक छोटी सी information थी क्योंकि आप लोग इसके बारे में काफी कंफ्यूज हो जाएंगे election की date सुनकरके तो मैं आपको बता दूँ कि इससे कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है नीट की exam पर मिलेंगे नई updates के साथ नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिन